आज हम बात करेंगे bollywood के ऐसे किस्से के बारे में जिसे देख कर आप दांग रह जाएंगे, जिसकी वजह से शिल्पा राखी सहित दीपिका को ट्रोल किया गया था। 2007 की उस शाम को शिल्पा शेट्टी को हॉलीवुड स्टार रिचर्ड गेयर ने सरेआम स्टेज पर किस कर लिया था। शिल्पा रिचर्ड एक इवेंट में शामिल हुए थे, तभी अचानक रिचर्ड ने शिल्पा को पकड़ा लिया था और एक के बाद एक कई किस कर डाले। इस घटना को जिसने भी देखा वह हैरान रह गया। इस बात को लेकर पूरे देश में हल्ला फटा और फिर शिल्पा और रिचर्ड के खिलाफ अश्लीलता और अभद्रता फैलाने का फैसला पूरे पंद्रह साल बाद इस केस पर फैसला आ गया है और अदालत का फैसला बेहद चौंकाने वाला है। कोर्ट ने शिल्पा शेट्टी पर लगे सभी आरोपों को गलत बताते हुए उन्हें सभी आरोपों से मुक्त कर दिया है। शिल्पा शेट्टी को विक्टिम बताया है। उन्होंने कहा है कि रिचर्ड के लिए शिल्पा एक एलिमेंट की तरह थी और इसमें उनकी कोई गलती नजर नहीं आती है। खुलेआम के रिचर्ड ने शिल्पा को किया था। पुलिस रिपोर्ट और दस्तावेजों को मद्देनजर रखते हुए मजिस्ट्रेट ने कहा कि शिल्पा पर लगे सभी आरोप निराधार हैं और ऐसे में उसे आईपीसी की धारा ऑफिस के अंतर्गत नहीं लाया जा सकता। इस मामले में शिल्पा ने अपनी सफाई में कहा था। नंबर दो, सत्रह साल पुराने मीका सिंह और राखी सावंत के इस फैसला का इंतजार लंबे समय से किया जा रहा था, लेकिन आखिरकार अब कोर्ट ने लंबी सन्नी के बाद बहुत बड़ा फैसला दे दिया है। साल 2006 में मीका सिंह ने अपनी बर्थडे पार्टी में राखी सावंत को अचानक जबरन किस कर लिया था। यह देखकर राखी हैरान रह गई थी। तब मीका सिंह के खिलाफ पूरे देश में उबाल था। उनके खिलाफ लोगों ने जमकर प्रदर्शन किया था। राखी ने मीका के खिलाफ कैसे दर्ज कराया था। इस मामले में मीका को जय भी जाना पड़ा था, लेकिन अब सत्रह साल बाद कोर्ट ने इस मामले पर अपना फैसला दे दिया है। ऐसा इसलिए क्योंकि राखी सावंत और मीका सिंह ने आपसी सहमति से यह मामला उलझा लिया है। दोनों ने बातचीत से मामला उलझा लिया है। राखी की तरफ से यह भी कहा गया कि उन्हें एहसास हुआ कि सब कुछ गलतफहमी की वजह से हुआ था। अब राखी और मीका भले अच्छे दोस्त बन चुके हो, लेकिन जब यह कांड हुआ था तो राखी मीका सिंह के खिलाफ खूब जहर उगलती थी। मीका सिंह के खिलाफ यह पहले मामला नहीं है। इससे पहले 2018 में दुबई में मीका सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया था। उन पर एक सत्रह साल की लड़की को अश्लील मैसेज भेजना का आरोप लगा था। वही साल 2016 में मुंबई में एक रहने वाली मॉडल ने मीका के खिलाफ शोषण करने का आरोप लगाया था। वहीं मीका सिंह ने भी उसे लड़की के खिलाफ पैसे वसूलने का कैसे दर्ज करवाया था। इससे पहले साल 2015 में मीका सिंह ने एक डॉक्टर को थप्पड़ मारा था। इसके बाद दिल्ली पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया था। फिलहाल इस बड़े मामले में मीका सिंह को बहुत बड़ी राहत मिल गई है। नंबर तीन, आईपीएल के लाइव मैच के दौरान deepikapadukon के साथ हुआ कुछ ऐसा जिसे देखकर वहां खड़े सभी लोग सुन रहे थे। दोस्तों, ये वाक्य दो हज़ार बारह का जब कर और आरसीबी के एक मैच खेली जा रही थी, उसे टाइम deepikapadukon जो है ब्रांड एम्बेसडर थी आरसीबी की।